नमस्कार, मैं पूनम सागर, आप देख रहे हैं NEWS21TV एवं पॉजिटिव न्यूज़। आज हम मौजूद हैं हथीन विधानसभा क्षेत्र के ग्राम पंचायत धिगडाका में। यहाँ के जो वर्तमान सरपंच हैं साजिद जी, आइए हम इनसे बात करते हैं और पूछते हैं कि इन्होंने अपने पाँच साल के कार्यकाल में अपने क्षेत्र में क्या-क्या विकास कार्य करवाए हैं। जी साजिद जी, स्वागत है आपका सबसे पहले पॉजिटिव न्यूज़ में।
मैंने पाँच साल के अंदर जो भी सरकार की तरफ से सुविधा आई है, जो सरकार ने बजट दिया हमें, उसके अनुसार हमने ग्यारह रास्तों का निर्माण कराया, पानी की सुविधा कराई, आंगनबाड़ी केंद्र बनवाया, स्कूल में मरम्मत कराई और छोटे बड़े क्या ना जो दो तीन नालियाँ बनवाई और कब्रिस्तान और स्कूल का सुदृढ़ीकरण कराया।
जी। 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 जी।
स्कूल को विधानसभा में क्षेत्र गाँव है, उनमें सौ के आसपास स्कूल है, उनमें हमने टॉप पे अपना स्कूल लगवाया है डिसिप्लिन एंड प्रोग्रेस में।
जी। जी। जी।
और गाँव में रेगुलर सफाई होती है, गाँव में वेलकम गेट लगवाया गया है, रेसिडेंट बोर्ड लगवाए गए हैं, सफाई को कूड़े को इकट्ठे करने के लिए डस्टबिन लगवाए हैं और काफ़ी सारे विकास के काम किए हैं।
जी। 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 पानी निकासी की समस्या को किस प्रकार दूर किया है आपने?
पानी निकासी की समस्या को दो नालियाँ बनवाई हैं और कहीं जहाँ नालियों का इंतजाम नहीं है वहाँ सफाई कर्मी रेगुलर सफाई करते हैं और जहाँ भी जो बेहतर दिखता है पानी का स्थानांतरण करते हैं।
जी। जी। जी, तो पानी निकासी की समस्या को लगभग आपने समाधान कर दिया है।
हाँ, कुछ हो गया है, कुछ बजट की वजह से डेढ़ साल से कोरोना सिस्टम से रुका हुआ है।
रुका हुआ है। चलिए, आए दिन महिलाओं के साथ क्राइम देखा जाता है, तो इन बातों को मद्देनज़र रखते हुए आपने अपने गांव में महिलाओं के लिए क्या सुविधाएं प्रदान करी हैं?
हम्म। हमारे गांव में लगभग ऊपर वाले का शुक्र है, वैसे महिला को कोई क्राइम ऐसा केस थाने तहसील में कोई आया नहीं है, फिर भी हम बीच बीच में बुजुर्गों को, बच्चों को और अपनी बहन बेटियों को समझाते हैं और उन पर कवरिंग भी करते हैं।
जी, लगभग कितने धनराशि का विकास कार्य आपने अपने क्षेत्र में करवा चुके हैं अब तक?
हमारे गांव में लगभग पैंसठ सत्तर लाख के आसपास धनराशि का विकास हुआ है।
हुआ है।
हाँ,
चलिए, स्थानीय विधायक का कैसा सहयोग रहा है?
कोई सहयोग नहीं रहा, कोई नहीं।
कोई सहयोग नहीं रहा है। चलिए, आगे चुनावी चर्चा में जाएंगे तो आपका मेन मुद्दा क्या होगा?
आगे चुनावी चर्चों में युवाओं को बढ़ चढ़ कर साथ देते हैं, महिलाओं के लिए जो सरकार की तरफ से सुविधा है उन सुविधा को लागू कराते हैं और जो सरकार गरीब गुरबाओं के लिए जो भी सुविधा देते हैं उन्हें ज़मीनी स्तर पर ला के उन्हें कराते हैं और गरीब हक का साथ देते हैं, गलत चीज़ से कोई ताल्लुकात नहीं रखते।
जी। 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 जी, यदि जनता आपको आशीर्वाद के तौर पर जिताने का कार्य करती है तो आपका ऐसा कौन सा मुख्य कार्य होगा जो आप आगे करवाएंगे, जो आप अभी अपने पाँच साल के कार्यकाल में नहीं करवा पाए हैं, वो आगे चुनावी चर्चों में जाएंगे तो वो जो मुख्य कार्य है, वो पहला कार्य आप वो करवाएंगे अपने क्षेत्र में?
वैसे तो कई मुख्य कार्य हैं, पर सबसे मेन काम तो यानी बिजली, पानी और रास्ते ही होने चाहिए।
जी।
कुछ रास्ते हमारे अधूरे रह गए हैं, क्योंकि हमें साढ़े तीन साल ही मिला, डेढ़ साल कोरोना सिस्टम में ख़त्म हो गया।
जी। जी।
और कुछ पानी की कुछ समस्याएँ तो हल हो चुकी हैं, कुछ अभी उन पर काम चल रहा है, वो भी बकाया हैं और कुछ लाइट का इंतज़ाम थोड़ा अधूरा बचा है।
हम्म, जी। जी। जनता व क्षेत्रवासियों से कुछ अपील करना चाहेंगे?
जनता और क्षेत्रवासियों से यही अपील करना चाहेंगे, गलत के साथ मत दो, अच्छाई के साथ दो।
आप सभी ने विस्तार से सुना जो यहाँ के वर्तमान सरपंच हैं धिगडाका के साजिद जी, उन्होंने बताया कि उन्होंने क्या क्या विकास कार्य अपने क्षेत्र में करवाए हैं। साथ ही इन्होंने बताया जो पानी पीने की समस्या है और पानी निकासी की समस्या को पूरी तरीके से इन्होंने दूर किया है। और साथ ही इन्होंने कहा है कि स्थानीय विधायक का कोई सहयोग नहीं रहा है इन्हें। और इन्होंने क्षेत्रवासियों से अपील करी है कि एक बेहतर उम्मीदवार को ही आगे अपना कीमती वोट दें। यदि आप सभी को ये प्रोग्राम अच्छा लगे तो लाइक एवं शेयर ज़रूर करें एवं किसी भी नगर परिषद, ग्राम पंचायत, वार्ड से कैसी भी कोई भी समस्या हो तो आपको दिख रहा होगा कि नीचे एक नंबर नंबर है, उस पर हमें संपर्क करें। आपकी बात को सर्वप्रथम रखा जाएगा एवं उचित अधिकारियों तक पहुंचाया जाएगा। धन्यवाद।